Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. Market guys, अगर हम लोग बात करें तो एक क्रिटिकल जगह पे इस समय है और काफी जनों के जो क्वेश्चन आ रहे हैं कि क्या बाइंग करनी चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिटकॉइन का प्राइस कहां तक जा सकता है, इन सब चीजों के बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो का जो गिव अवे का विनर था उसको हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और ये वीडियो में भी आपको दो कोड दिखाई देंगे जिसको फॉर्म वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए फॉर्म पे आप अपना कॉइनक्रेड का आईडी और ये दोनों कोड जो ये वीडियो में दिखेंगे आपको उसको डाल के आप भी पार्टिसिपेट यहाँ पे ले सकते हैं और जिससे आपका जो कॉइनक्रेड का वॉलेट है उस पर थाउजेंड रुपीज जो है आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ फिफ्टी थाउजेंड का जो पोर्टफोलियो हम लोगों ने स्टार्ट किया था दो वीक पहले वो कहाँ पे है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइस सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, तो हम लोग एक्सट्रीम फियर में हैं और अंडर ट्वेंटी यहाँ पे आ गए हुए हैं। और मार्केट के बारे में बात करें तो फोर पॉइंट टू जीरो, चार सौ बीस अगर पॉइंट हटा देते हो तो फोर पॉइंट टू जीरो का यहाँ पे जो है मार्केट हमें डाउन दिख रहा है। ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात करें तो जितने ऑल्ट कॉइन्स है करंटली वो सारे के सारे यहाँ पे ब्लीड कर रहे हैं। एल्गो में एक ज़रूर हमें पाँच परसेंट का जो पंप है वो दिखाई दिया, बाकी अगर कुछ है भी तो उसको आप इग्नोर यहाँ पे कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज गाइस जो अभी हुई वो ये हुई कि बिटकॉइन ने चौंतीस हजार के लेवल को फाइनली वहां पे आया है और अगर आप देखें तो जिस जगह से अभी एक सपोर्ट मिला है वहां से हमें फरवरी में भी हम लोग आए थे और एक सपोर्ट मिला था और अगर उससे नीचे आए तो हमारे पास एक thirty two thousand nine hundred पे एक तकरीबन तकरीबन यहाँ पे एक सपोर्ट, सॉरी कितना है ये, ये आपका है thirty two thousand nine hundred पे, थर्टी थ्री पे एक हमें यहाँ पे सपोर्ट जो है मिल रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ अभी ये रहती है कि यहाँ से एक तो क्या मोमेंट हो सकता है और बाइंग करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, दोनों का मैं आपको यहाँ पे आंसर दूंगा। सबसे पहले तो गाइस बाइंग अगर आप मेरे से पूछेंगे तो करंटली मैं नहीं कर रहा हूं। बिटकॉइन को मैं जरूर बाई करना चाहूंगा यहाँ पे, लेकिन मैंने लास्ट वीडियो में आपको बोला था कि मैं बिटकॉइन बाई करूंगा, लेकिन जो फिलहाल माहौल चल रहा है ग्लोबल लेवल पे वो थोड़ा सा अभी यहाँ पे पैनिक का है और मंडे का दिन यानी कल का दिन एक और दिन हमारे लिए पैनिक हो सकता है और बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है मंडे का दिन। हमेशा से जब भी वीक स्टार्ट होता है वो दिन इंपॉर्टेंट रहता है, पर पर कल का दिन इसलिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि रशिया की तरफ से रशिया का विक्ट्री डे है कल, तो वहां से कुछ अपडेट आ सकती है यूक्रेन जो रशिया का जो फाइट चल रहा है, और अगर वहां पे कुछ होता है उसका इफेक्ट जो है क्रिप्टो मार्केट पे हमें देखने को मिल सकता है। इस वजह से बिटकॉइन की बाइंग मैंने अभी थोड़े टाइम के लिए छोड़ी है, एक बार देखेंगे। और एक चीज बोलना चाहूंगा आपको, बाय तभी करिएगा आप फिलहाल अगर बिटकॉइन भी बाय करते हैं, इथीरियम भी बाय करते हैं, बाकी ऑल्ट कॉइन्स नहीं, क्यों नहीं वो भी अभी थोड़ी सी देर में आपको बताता हूं, क्योंकि लॉन्ग रन पे अगर आपने पोर्टफोलियो बनाया है, मैं लॉन्ग रन का मतलब अगले पांच साल, सात साल, दस साल बाद की बात कर रहा हूं, तो बिटकॉइन आप ले सकते हैं। अदरवाइज माहौल जो है चीजों का वो खराब है और अभी कुछ दिन पहले तक मैंने आपको बोला था उनतीस हजार का लेवल शायद हम लोग वहां नहीं पहुंच सकते, लेकिन अभी जो चीजें हैं शायद ये वाला लेवल टच हो सकता है अगर ग्लोबल लेवल पे चीज़ें ठीक नहीं होती हैं तो। फेड की तरफ से अगर कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं आती है कि वो पैसा मार्केट में डाल रहा है या इस तरीके की कोई पॉजिटिव अपडेट नहीं आता है, तो आने वाले एक आध महीने में हमें इससे भी हम लोग नीचे जा सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा हमेशा कि जब जब बिटकॉइन टूटता है तो ऑल्ट कॉइन और ज़्यादा टूटते हैं। अगर मैं आपको पिछले एक महीने का भी चार्ट दिखाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बिटकॉइन के प्राइस में जब उन्नीस परसेंट का हमें डंप देखने को मिला, इथीरियम में और ज़्यादा देखने को मिला और ऑल्ट कॉइन्स में उससे भी ज़्यादा हमें यहाँ पे देखने को मिला। तो ये याद रखना पड़ेगा कि जब बिटकॉइन टूटेगा तो ऑल्ट कॉइन्स और ज़्यादा यहाँ पे टूटेंगे। तो माहौल थोड़ा सा गंभीर यहाँ पे ज़रूर है। इंडिया की तरफ से भी कुछ नेगेटिव अपडेट्स आ रहे हैं, पर वो मैं कवर ही नहीं करता क्योंकि और पैनिक मचेगा। फिलहाल क्रिप्टो मार्केट डाउन है और ऊपर से हम लोग इंडिया की भी नेगेटिव न्यूज़ कुछ लेके आए हैं, तो अननेसेसरी इग्नोर, उसको मैं फिलहाल के लिए यहाँ पे इग्नोर करता हूँ। इसलिए मैंने कुछ दिनों से कोई भी न्यूज़ यहाँ पे कवर नहीं करी है। कुछ ज़रूरत होगी तो हम लोग उसे यहाँ पे कवर करेंगे। जितने इंपॉर्टेंट लेवल थे हमारे पास सपोर्ट के, वो फाइनली यहाँ पे टूट रहे हैं। कई लोगों के इस पे भी क्वेश्चन आते हैं कि इसका मतलब यार ये चार्ट फालतू की चीज़ है। गाइज नहीं, चार्ट्स बहुत कुछ आपको बताते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस बताते हैं, लेकिन अगर कोई एक एक्सटर्नल फैक्टर जो उस पर हावी हो गया तो ऑब्वियस सी बात है आपके चार्ट ये सब चीज़ें नहीं चलेंगी। आप एक घर बनाते हैं, उसको मजबूत सीमेंट के साथ बनाते हैं, सालों साल घर चलता है। पर अगर मैं एक बम डाल दूंगा घर पे, दीवार टूट जाएगी। फिर आप बोलें यार मजबूत सीमेंट लगाने का फायदा क्या हुआ। नॉर्मल सिनेरियो में आपके चार्ट चलेंगे, पर अगर एक्सटर्नल कुछ बड़ा अपडेट आया कोविड को लेके, रशिया यूक्रेन को लेके, रिसेशन को लेके, तो डेफिनेटली आपके सपोर्ट नहीं चलेंगे वहां पे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो अभी के लिए बाइंग अपनी यहाँ पे आप रोक सकते हैं। ऑल्ट कॉइन्स अगर बाय करने हैं, मेरा मानना पर्सनली, आप लोगों का अपना कॉल है, पर मेरा मानना यह है कि फिलहाल ऑल्ट कॉइन्स की बाइंग अभी रोकनी चाहिए हमें, क्योंकि जब तक बिटकॉइन स्टेबल नहीं होगा तब तक ऑल्ट कॉइन की बाई करके हमें फायदा नहीं है। हमने देखा है जितना बिटकॉइन डाउन होता है ऑल्ट कॉइन डबल में डाउन होते हैं उसके। तो अगर बिटकॉइन यहां से और डाउन होता है, चौंतीस का बत्तीस उनतीस तक अगर पहुंचता है, तो आप सोचिए ऑल्ट कॉइन जो है वो और डाउन होंगे, तो वो एक परफेक्ट टाइम होगा बाय करने का। हो सकता है यहां से मार्केट रिवर्सल भी हो जाए, डेफिनेटली हो सकता है, लेकिन हमेशा से मेरा मानना है कि प्रॉफिट हो या ना हो, नुकसान हमें नहीं होना चाहिए, उससे बचना हमारे लिए ज्यादा जरूरी है। दो चार पैसे कम कमाएंगे कुछ नहीं होगा, पर अगर नुकसान हो गया तो उल्टा वो गवा देंगे हम, तो वो बचाना मेरा काम है यहाँ पे, जो मेरा माइंडसेट है। बाकी आपका अपना कॉल है, आप यहाँ पे ले सकते हो। तो ऑल्ट कॉइन्स के बारे में फिलहाल मैं आपको इसलिए मना करूंगा जब तक बिटकॉइन स्टेबल नहीं होता, क्योंकि बिटकॉइन स्टेबल नहीं है। अगर आप देखेंगे तो लगातार मैं यहाँ पे वन डी के चार्ट पे हूँ, आप देखेंगे लगातार मेरी रेड कैंडल यहाँ पे चार बनी है। और सबसे बड़ी अगली चीज़ होने वाली है जो आज तक बिटकॉइन की हिस्ट्री में नहीं हुई है, छह वीकली नेगेटिव कैंडल अभी तक ये नहीं बनी है, पर इस बार का जो माहौल है वो बन सकती है। अगर हमें उससे बचना है तो एक बिटकॉइन को बड़ा रिवर्सल यहाँ पे लेना होगा तीन चार हज़ार डॉलर का। अगर 24 घंटे में वो एक इतना बड़ा रिवर्सल यहाँ से लेता है किसी अपडेट से तो डेफिनेटली हमारा हो सकता है। अब एक बात करें गाइस की मार्केट अगर हम लोग बात करें डाउन क्यों हो रहा है, तो एक्चुअल में मार्केट डाउन होने के पीछे कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा अपडेट नहीं है। दो चीज़ें मेरे को पर्सनल यहाँ पे लग रही है, एक तो लिक्विडेशन तो हो ही रही है यहाँ पे, दूसरी एक चीज़ और हो रही है कि मार्केट जब थोड़ा थोड़ा नीचे आ रहा है तो इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे जिन्होंने इस साल फरवरी में खरीदा था, या इवन मैं ये पॉइंट पे ही बात करूं जिन लोगों ने तैंतीस हज़ार डॉलर पे बिटकॉइन को बाय करा था, उनको अब ये लगने लगा है कि यार अगर बिटकॉइन और ज़्यादा गिरा तो हमें तीन महीने से हम लोगों ने होल्ड किया हुआ था, मैं बड़े वेल्स के बारे में बात कर रहा हूँ, तो अगर मार्केट और नीचे गिरा तो हमें तो कुछ फायदा नहीं होगा, उल्टा नुकसान हो जाएगा। तो वो लोग अब यहाँ पे बेचना शुरू कर दें और वो बेचेंगे तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट यहाँ पे नीचे आएगा। स्पेशली फेड की तरफ से अपडेट था, उसके बाद रिसेशन के बारे में अपडेट था, वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर थे बिटकॉइन के प्राइस को नीचे लेके आने के। इसके अलावा अभी कोई ऐसा बड़ा अपडेट नहीं है। संडे ज़रूर है, वीकेंड रहता है, मार्केट में कुछ पॉजिटिव न्यूज़ नहीं होते हैं, मार्केट में बाइंग प्रेशर नहीं होता है, वो टाइम पे इस तरीके के मैनिपुलेशन भी हमें देखने को मिलते हैं। कुल मिला के मैं बोलूँगा, कल के वीडियो में भी बोला था आपको, लॉन्ग रन के लिए रहिए और थोड़ा सा वर्स्ट के लिए प्रिपेयर रहेंगे, अच्छा रहेगा मेंटली खाली। पर हाँ, अगर यहाँ से रिवर्सल हो गया तो बहुत अच्छी बात है, उससे अच्छी कोई बात ही नहीं है। पर अगर गिरता है नीचे क्योंकि माहौल ख़राब है तो एक थोड़ा सा मेंटली अगर हम लोग पहले से प्रिपेयर रहेंगे तो एक हमारे लिए अच्छी चीज़ यहाँ पे रहेगी। तो ये तो गाइस था फिलहाल ओवरऑल बिटकॉइन के बारे में। सपोर्ट हम लोगों ने पहले ही बात करी थी, चौंतीस हज़ार का लेवल तो अब बहुत कुछ बड़ी चीज़ वहाँ पे रही नहीं है। चौंतीस हज़ार दो सौ में इंपॉर्टेंट सपोर्ट के बारे में मैं बात करूँ तो तैंतीस हज़ार पे एक सपोर्ट है और जो बड़ा मजबूत सपोर्ट है वो है हमारे पास उनतीस हज़ार में। उसके बारे में फिलहाल भी हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। इस बीच रिवर्सल हो गया तो बहुत ही बढ़िया चीज़ होगी। तो गाइस दो वीक पहले हमने खाली एक पोर्टफोलियो चालू किया था हमारा कॉइन कैट पे, और अगर आप देखें तो ये चीज़ आपको यहाँ बता सकती है कि पोर्टफोलियो जो है किस हिसाब से यहाँ पे चल रहे हैं। अगर आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा जूम कर दूं तो ये आप देखिए, हम लोगों ने अभी पोर्टफोलियो हमारा बनाया था दो हफ्ते में और 11% का पोर्टफोलियो डाउन है हमारा। इस 11% के पोर्टफोलियो में हमने डॉज का जो प्रॉफिट था वो भी बुक किया था, अगर आपको याद हो तो। आप ओवरऑल समझ सकते हैं जिसने पहले प्रॉफिट पोर्टफोलियो बनाया होगा उसको डेफिनेटली यहाँ पे जो है बड़ा नुकसान हुआ होगा। तो मेरा आ, मेरे अकॉर्डिंग अगर हुआ भी है तो आप इग्नोर करिए। फिलहाल इस पोर्टफोलियो में मैं अभी कोई भी चीज़ यहाँ पे बाइंग नहीं कर रहा हूँ। मैं थोड़ा एक बार वेट करूँगा बीटीसी का रिवर्सल होने का और बीटीसी का स्टेबल होने का, उसके बाद ऑल्ट्स की मैं यहाँ पे बाइंग करूँगा। कॉइन्स जो लिए हैं मैंने, मेरे को परफेक्टली अच्छे कॉइन है वो, एक दो कॉइन ऐसे हैं जिसमें से एक एपी है जो मुझे यहाँ पे बाइंग करना है, पर वो एक बार मैं वेट कर रहा हूँ, थोड़ा सा मेरे को बिटकॉइन स्टेबल मिले तो हम उसको एक बार यहाँ पे बाइंग करेंगे। तो ये तो था गाइस फिलहाल ओवरऑल अपडेट, कुछ और रहेगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे यहाँ पे बताता रहूँगा। अब एक काम करेंगे क्विकली हमारा जो गिव अवे का विनर है उसके बारे में देख लेते हैं। तो टोटल जो एंट्री है हमारे पास वो आई है यहाँ पे 254। तो एक बार चलते हैं 1 से लेके 254 के बीच में और जनरेट पे क्लिक करते हैं। 142, देखते हैं जी कौन है आज। 142 नंबर किसका है? 142, 142 नंबर है Ajit Singh का। और अजीत सिंह जी आपका जो एंड में आईडी है आपकी वो है 3704। चलो जी अजीत भाई कांग्रेट्स आपको यार, इस माहौल में एटलीस्ट हज़ार रुपये का गिव अवे भी मेरे ख्याल से मिल रहा है, तो जिसका थोड़ा पोर्टफोलियो डाउन है वो थोड़ा सा यहाँ पे बाइंग जो है यहाँ पे कर सकता है। तो अजीत जी आपका जो कॉइनगेट का वॉलेट है वहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ आपको 24 घंटे में जो है मिल जाएंगे, उसका जो भी आप करना चाहें फिर वहाँ पे कर सकते हैं। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो। वीडियो में आपको अगेन जो कोड मिलेंगे वो आप डिस्क्रिप्शन पे फॉर्म पे वहाँ पे डाल सकते हैं। पैनिक गाइस यहाँ पे मत होइएगा, मेरा आप लोगों को थोड़ा वर्स्ट के लिए मैं यहाँ पे प्रिपेयर कर रहा हूँ। उनतीस हज़ार जो मैंने यहाँ पे मार्क बोला है बहुत इंपॉर्टेंट है, और ऐसा नहीं है कि चला जाएगा वहाँ पे, हाईली चांसेस है, पर इस में एटलीस्ट हम लोग वर्स्ट के लिए अगर तैयार रहे ना, तो अगर वर्स्ट हो भी तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर बेटर हो गया तो भाई फिर तो कोई बात ही नहीं है यहाँ पे। तो गाइस हमारा आज का वीडियो पसंद आया आपको, इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.